श्री गणेशायनमा देवशैनी एकादशी व्रत कथा तुमने कल्यूगी जीवों के उधार के लिए बहुत उत्तम प्रश्न किया है क्यूंकि देवशैनी एकादशी का व्रत सब व्रतों में उत्तम है इस व्रत से समस्त पापनश्ट हो जाते हैं और जो मनश इस व्रत को नहीं करते वे नर्ग गामी होते हैं इस व्रत के करने से भगवान विष्णू प्रसन होते हैं इस एकादशी का नाम पदमा है अब मैं तुमसे एक पौराणिक कता कहता हूँ तुम मन लगा कर सुनो सूरिवंच में मनधाता नाम का एक चकरवती राजा हुआ है जो सत्यवादी और महान प्रतापी था वह अपनी प्रजा का पुत्र की भांती पालन किया करता था उसकी सारी प्रजा धंधानी से भरपूर और सुखी थी उसके राज में कभी अकाल नहीं पड़ता था एक समय उस राजा के राज में तीन वर्ष तक वर्षा नहीं हुई और अकाल पड़ गया प्रजा अन की कमी के कारण अतियन दुखी हो गई अन के ना होने से राज में यग्यादी भी बंध हो गई एक दिन प्रजा राजा के पास जाकर कहने लगी हे राजा सारी प्रजा तरही तरही पुकार रही है क्योंकि समस्त विश्व की स्रिष्टी का कारण वर्षा है वर्षा के अभाव से अकाल पड़ गया है और अकाल से प्रजा मर रही है इसलिए हे राजन कोई ऐसा उपाय बताओ जिसे प्रजा का कष्ट दूर हो राजा मांधाता कहने लगे कि आप लोग ठीक कह रहे हैं, वर्षा से ही अन उत्पन होता है और आप लोग वर्षा ना होने से अतिन दुखी हो गए हैं, मैं आप लोगों के दुख को समझता हूँ, ऐसा कहकर राजा कुछ सेना साथ लेकर वन की तरफ चल दिया, वह अनेक रि राजा ने हाथ जोड़कर विनित भाव से कहा कि हे भगवन सब प्रकार से धर्म पालन करने पर भी मेरे राज में अकाल पढ़ गया है, इससे प्रजा अतिन्त दुखी है, राजा के पापों के प्रभाव से ही प्रजा को कष्ट होता है, ऐसे शास्रों में कहा है, जब मैं संधे को दूर कीजिए, साथी प्रजा के कष्ट को दूर करने का कोई उपाय बताईए, इतनी बात सुनकर रिशी कहने लगे कि हे राजन या सत्युक सब यूगों में उत्तम है, इसमें धर्म को चारो चरण सम्मिलित है, अर्थात इस यूग में धर्म की सबसे अधिक उन् इस एक दोश के कारण आपके राज में वर्षा नहीं हो रही है, इसलिए यदि आप प्रजा का भला चाते हो, तो उस शुद्र का वत कर दो, इस पर राजा कहने लगा कि महराज मैं उस निरप्रा तपसिया करने वाले शुद्र को किस तरह मार सकता हूँ, आप इस दोश से चुटे का कोई दूसरा उपाय बताईए, तब रिशी कहने लगे कि हे राजन, यदि तुम अनी उपाय जाना चाते हो, तो सुनो, आशर मास के शुकल पक्ष की पदमा नाम की एकादशी का विधी पुर्वक वरत करो, वरत के प्रभाव से तुमारे राज में वर्षा होग प्रभाव से वर्षा हुई और प्रजा को सुख पहुँचा, अथा इस मास के प्रभाव से वरत सब मनिशों को करना चाहिए, यह वरत इस लोग में भोग और परलोग में मुक्ति को देने वाला है, इस कथा को पढ़ने और सुनने से मनिश के समस्त पापनश्ट हो जाते है एक बार प्रेम से बोलिए, रादे, रादे